आज का क्वेश्चन है सारे Hazardous waste पे फिर से, और देख लेते हैं पहला question, when can we classify waste as hazardous. हम कब ये बता सकते हैं कि ये जो वेस्ट है, यानी जो कूड़ा कचरा है, ये हैजार्डस यानी खतरनाक अपशिष्ट है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। A when waste would not cause any mortality, मतलब जब वेस्ट कोई भी बीमारी, खतरनाक बीमारी को नहीं फैलाता है या उसका कारण नहीं बनता है। दूसरा B when waste increase mortality, या फिर वेस्ट क्या करता है, जो खतरनाक अपशिष्ट है वो बीमारियों को बढ़ाता है। C when waste decrease mortality, या फिर वेस्ट खतरनाक बीमारियों को कम करता है। डी ऑप्शन है when waste decompose itself without any aid, कह रहा है जब वेस्ट अपने आप डिकम्पोज हो जाता है यानी कि ख़त्म हो जाता है। तो हमारा सही आंसर है B when waste increase mortality. जब हम किसी भी वेस्ट को हैजार्डस या बहुत खतरनाक अपशिष्ट कह सकते हैं जब वो क्या करता है, वेस्ट इंक्रीज मोर्टालिटी, जो बहुत भयंकर बीमारियों को बढ़ाता है। चलो आगे देखते हैं अगला question. Based on how many primary characteristics we can classified waste as hazardous. कह रहा है कि चार प्राइमरी क्वालिटी पे, यानी ऐसी कौन सी चार खूबियाँ होनी चाहिए किसी वेस्ट में जिसको हम हैजार्डस कह सकें, जिसको बहुत ही खतरनाक अपशिष्ट कह सकें। तो ऑप्शन देख लेते हैं, A one, B two, C three, D four. तो हमारा सही आंसर है डी, मतलब फोर। तो क्या कह रहा है कि जो वेस्ट है, waste is classified as hazardous if it, if it exhibits any four primary characteristics. अगर चार ये इसमें गुण हैं किसी वेस्ट में तो वो क्या होगा, हैजार्डस होगा। कौन कौन से चार हो गए? टॉक्सिसिटी यानी विषाक्तता, विष वाली चीज़ होनी चाहिए। रिएक्टिविटी, बहुत जल्दी रिएक्ट कर ले किसी हवा से, पानी से और ख़तरनाक चीज़ों को बना दे। इग्निटेबिलिटी मतलब घुल मिल जाना और कोरोसिविटी दिखाना। In addition to these waste product, produ-, products is also classified hazardous. यानी चार क्वालिटी होनी चाहिए जब अगर हम किसी वेस्ट को हैजार्डस मानते हैं। कौन कौन सी होनी चाहिए? टॉक्सिसिटी होना चाहिए, रिएक्टिविटी होना चाहिए, इग्निटेबिलिटी होना चाहिए और कोरोसिविटी होना चाहिए। चार क्वालिटी अगर हैं किसी वेस्ट में, मतलब किसी भी अपशिष्ट में, तो वो क्या हो जाएगा, हैजार्डस कहलाएगा। अगला चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? What is a toxic waste? कह रहा है टॉक्सिक मतलब जो, अब टॉक्सिक क्या होता है? जो बहुत धीरे धीरे धीमा जहर समझ लो एक तरीके से टॉक्सिक होता है। तो पहला ऑप्शन है A substance those are not poisonous, कह रहा है ऐसे पदार्थ जो विष वाले नहीं हैं। फिर कह रहा है बी ऑप्शन में substance those are poisonous only when it taken in large quantity. फिर कह रहा है कि ऐसे पदार्थ जो ज़्यादा मात्रा पे लेने से विषाक्त हो सकते हैं। सी नंबर पे क्या ऑप्शन में substance those are poisonous only when taken in small quantity, कह रहा है ऐसे पदार्थ जो धीरे धीरे करके थोड़ी मात्रा में लेने पर विषाक्त होते हैं। डी ऑप्शन क्या कह रहा है? Substance which work as an antidote for toxic materials, कह रहा है ऐसे पदार्थ जो एंटीडोट के रूप में काम करते हैं टॉक्सिक मटेरियल के लिए, मतलब विषाक्त मटेरियल के लिए। तो हमारा सही ऑप्शन है C, substance those are poisonous only when it taken in small quantity. कह रहा है ऐसे पदार्थ जो हम थोड़ी मात्रा पे धीरे धीरे लेते रहते हैं वो धीरे धीरे करके हमको नुकसान पहुंचाते हैं और बाद में, बहुत बाद में पता चलते हैं, सालों बाद। ऐसे वेस्ट को क्या कहते हैं? टॉक्सिक वेस्ट कहते हैं। तो क्लेरिफिकेशन एक बार देख लेते हैं। Toxic waste are substance that are poisonous. Toxic waste वो सब पदार्थ होते हैं जो पॉइजनस होते हैं या जहरीले होते हैं। Even in very small और ट्रेस अमाउंट, यानी कि बहुत कम मात्रा में लेने पर भी वो हमारे लिए विषैले होते हैं। Some may have an acute effect on humans, मतलब एक बहुत ही बेहतर प्रभाव डालते हैं ऐसे विषाक्त पदार्थ होते हैं जो काजिंग डेथ, डेथ भी हो जाती है। Others may have a chronic और लॉन्ग टर्म इफेक्ट, या तो फिर में क्रोनिक डिसीज हो जाती है, धीरे धीरे जो बीमारी बहुत ज़्यादा हो जाती है, स्लोली काजिंग इरिपेरेबल हार्म, और ऐसा मतलब ख़तरनाक हार्म या मतलब पहुंचाते हैं नुकसान जो रिपेयर नहीं किया जा सकता है to humans and other organic, मतलब ह्यूमंस में भी और अदर ऑर्गेनिक में, मतलब पेड़ पौधों में भी। तो इसे कहते हैं टॉक्सिक वेस्ट, यानी कि टॉक्सिक वेस्ट वो सारे पदार्थ होते हैं जो थोड़ी मात्रा में लेने पर भी हमारे लिए विषाक्त हो जाते हैं। अगला चलते हैं, फोर नंबर क्या है? Why chronic toxicity is difficult to determine. कह रहा है जो क्रोनिक टॉक्सिसिटी होती है, जो विषाक्तता धीरे धीरे शरीर में जो विष फैलता है उसको पता करना इतना कठिन क्यों है? ऑप्शन है A because there is no cure for that, कह रहा है क्योंकि उसके लिए कोई क्योर नहीं है, मतलब कोई मतलब उसकी तो दवा नहीं है। दूसरा कह रहा है B because it cause काजेज ओनली लिटिल प्रॉब्लम, कह रहा है कि दूसरे नंबर पे क्योंकि ये बहुत कम प्रॉब्लम को बनाता है। सी नंबर पे क्या है, because effects can be seen immediately, कह रहा है जो इसके इफेक्ट होते हैं बहुत जल्दी दिख जाते हैं। डी नंबर पे क्या कह रहा है, because effects may not be seen for years, कह रहा है ऐसे इफेक्ट डालता है जो बहुत सालों तक दिखाई नहीं देते हैं। तो सही आंसर है D, because effects may not be seen for years, बहुत सालों तक इफेक्ट नहीं दिखाई देते हैं। तो क्रोनिक टॉक्सिसिटी क्या होता है? ये ऐसी टॉक्सिसिटी होती है, ऐसी विषाक्तता होती है जो क्या है, जिसके जो लक्षण होते हैं बहुत सालों तक नहीं पता चल पाता है। अब क्लेरिफिकेशन में देख लेते हैं। Chronic toxicity is much difficult to determine. ये क्रोनिक टॉक्सिसिटी को हम लोग क्यों नहीं पता कर पाते हैं? जो धीरे धीरे विष शरीर में फैलता है उसको नहीं पता कर पाते। जैसे मान लो हम लोगों ने कोई ऐसी चीज़ खाई जिसमें बहुत थोड़ी मात्रा में कोई जहरीली चीज़ मिलाई जा रही है, अब हम लोग कैसे मरेंगे तो है नहीं अचानक से, क्या होगा ना, वो जैसे उसको खाते रहेंगे, कंटिन्यू खाते रहेंगे तो उसका असर कब दिखाई देगा, मतलब एक डेढ़ साल, दो साल, तीन साल में पता चलेगा। और तब तक क्या होता है, पूरी बॉडी में अच्छे से वो फैल जाता है और आदमी का बचना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसी टॉक्सिसिटी को, ऐसी विषाक्तता को क्रोनिक टॉक्सिसिटी कहते हैं। ठीक है, अब चलते हैं आगे। Question number five, which of the following have a tendency to react vigorously with water और एयर। कह रहा है कि इसमें ऐसी कौन सा वेस्ट है जिसकी एक क्वालिटी है कि बहुत जल्दी वाटर और एयर में घुल मिल जाता है, यानी वाटर यानी पानी और हवा के साथ में बहुत जल्दी रिएक्ट रिएक्शन करके कुछ जहरीली चीज़ें बना देता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। ए टॉक्सिक वेस्ट ऐसा होता है, बी रिएक्टिव वेस्ट होता है, सी कोरोसिव वेस्ट होता है, डी इन्फेक्स इन्फेक्शियस वेस्ट होता है। तो हमारा सही आंसर है बी रिएक्टिव वेस्ट। क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं एक बार। Reactive waste is that which has a tendency to react vigorously with air और वाटर। कह रहा जो रिएक्टिव वेस्ट होते हैं, रिएक्टिव मतलब जो बहुत जल्दी रिएक्ट करते हैं, वो उनकी टेंडेंसी, उनकी आदत क्या होती है, बहुत जल्दी वो क्या करते हैं, हवा और पानी के साथ घुल मिल जाते हैं। It is unstable to shock और heat, generate generates toxic gases are explodes during routine management such as gun powder. और क्या कहते हैं, अनस्टेबल टू शॉक और हीट, इनको बहुत जल्दी जलाया ख़त्म नहीं किया जा सकता। ये क्या करते हैं, इतने ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं कि गैसेस के रूप में एक्सप्लोड होते हैं। और इसका एक उदाहरण जैसे गन पाउडर हो गया, ये बहुत ही, अ, क्या है हमारा रिएक्टिव वेस्ट है। आगे चलते हैं।
Modern society does not produce a large quantity of hazardous waste. कह रहा है जो आज की हमारी आजकल की जो मॉडर्न सोसाइटी है, आजकल के समय है, इसमें कह रहा है क्या बहुत अधिक मात्रा में Hazardous waste बनता है। तो कह रहा है सॉरी नहीं प्रोड्यूस करता, मतलब नहीं बनता है। मॉडर्न सोसाइटी में क्या होता है, लार्ज क्वांटिटी में Hazardous waste नहीं, खतरनाक अपशिष्ट नहीं निकलता है, ये पूछ रहा है। तो ये ऑप्शन देख लेते हैं, ए है ट्रू, बी है फॉल्स। तो हमारा सही है बी फॉल्स। भाई जो मॉडर्न सोसाइटी है उसमें तो और ज़्यादा मात्रा में Hazardous waste निकलेंगे, खतरनाक अपशिष्ट निकलता है, क्योंकि इतना ज़्यादा पॉल्यूशन भी होता है। तो क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं एक बार। Modern society produce hazardous waste, it produce large quantity of hazardous waste. मतलब जो हमारी आज की सोसाइटी है और बहुत ज़्यादा मात्रा में खतरनाक अपशिष्ट को प-, प-, मतलब प्रोड्यूस कर रहे हैं। Generated by chemical manufacturing company. और कहाँ कहाँ से मतलब ज़्यादा निकलता है, जहाँ पे कोई केमिकल बनता है, पेट्रोलियम रिफाइनरी, जहाँ पे तो पेट्रोलियम को मतलब क्या, पेट्रोलियम को वैसे तो पेट्रोल डायरेक्ट यूज़ करते नहीं, उसको रिफाइन किया जाता है तो वहाँ से निकलता है। पेपर मिल से निकलता है, स्मेल्टर्स एंड अदर इंडस्ट्री से भी निकलता है। आगे चलते हैं। What is an ignitable waste. अब इग्निटेबल वेस्ट क्या होता है देखते हैं पहले ऑप्शन। अब पहले तो देख लेते हैं इग्निटेबल वेस्ट समझ लो, फिर उसके बाद में ऑप्शन देखते हैं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे। इग्निटेबल वेस्ट क्या होता है, जो क्या करता है लो टेम्परेचर पे ही जल जाता है, उसको क्या कहते हैं, इग्निटेबल वेस्ट कहते हैं। ऑप्शन देख लेते हैं अब। A waste which can burn relatively low temperature, B मतलब जो, जो बहुत ही कम टेम्परेचर, टेम्परेचर पर जलता है उसको क्या कहते हैं, इग्निटेबल वेस्ट कहते हैं। या फिर बी नंबर पे कह रहा है, बी ऑप्शन में क्या है, waste which can burn relatively high temperature, या फिर ऐसा वेस्ट जो हाई टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर पे जलता है। सी नंबर पे क्या है, वेस्ट विच डोंट बर्न, ऐसा वेस्ट जो जल ही नहीं पाता है। डी पे क्या है, waste which don't produce temperature, और ऐसा वेस्ट जो टेम्परेचर प्रोड्यूस ही नहीं करता, मतलब वो बिल्कुल भी नहीं जलता है। तो सही हमारा ऑप्शन है A, waste which can burn relatively low temperatures. कह रहा है इग्निटेबल वेस्ट कौन सा हो गया, ऐसा वेस्ट जो क्या है लो टेम्परेचर पे जलता है, इसको कहते हैं इग्निटेबल वेस्ट। आगे चलते हैं। What kind of reactions happen in corrosive waste. अब कोरोसिव वेस्ट में कैसे रिएक्शन होता है ये देख लेते हैं। अब देखो पहले तो ये समझ लो कोरोसिव वेस्ट होता क्या है। कोरोसिव वेस्ट ऐसा वेस्ट होता है जिसमें केमिकल रिएक्शन होता है, मतलब कोई चीज़ केमिकल से बनाई जाती है या फिर केमिकल से उसको घटाया बढ़ाया जाता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, A physical, B electrochemical, C biological, D chemical. तो हमारा सही आंसर है डी केमिकल।
तो कोरोसिव वेस्ट में क्या होता है, केमिकल से रिएक्शन से बनते हैं सारे Hazardous waste. तो देख लेते हैं क्लेरिफिकेशन एक बार। In corrosive waste the reaction that happens is chemical. Corrosive waste is that which destroys material and living tissues by chemical reaction. अब कोरोसिव वेस्ट इतना खतरनाक होता है हमारे लिए, क्या करता है, मटेरियल को डिस्ट्रॉय कर देता है और लिविंग टिश्यू जो हमारे बॉडी में टिश्यू होते हैं उनमें केमिकल पहुंचा पहुंचा के क्या करता है, हमारी बॉडी के टिश्यूज़ को ख़राब कर देता है। आगे चलते हैं। Where we can get radio radioactive waste, हम लोग को रेडियो एक्टिव वेस्ट कहाँ से मिलता है, तो देख लेते हैं option A small scale industries, मतलब छोटी छोटी इंडस्ट्री से मिलता है। बी नंबर हाउसेस, घरों से मिलता है। C number the nuclear power plants, nuclear power plant से मिलता है। डी वेहिकुलर वेस्ट से मिलता है, यानी गाड़ियों के वेस्ट से मिलता है। तो ऐसा नहीं है, जो हमारा सी ऑप्शन है वो सही है। और रेडियो एक्टिव कहाँ से निकलता है, रेडियो एक्टिव वेस्ट जो निकलता है न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकलता है। ठीक है, आगे चलते हैं दस नंबर पे। Which of the following is a hazardous substance, कह रहा है इसमें से कौन सा Hazardous सबस्टेंस है, खतरनाक अपशिष्ट है या खतरनाक पदार्थ है। तो ऑप्शन है A gold, B lead, C copper, D iron. तो हमारा सही आंसर है बी लेड। भाई अब गोल्ड तो खतरनाक अपशिष्ट है नहीं, ये गोल्ड तो सब पहनते हैं, कॉपर भी नहीं है और आयरन तो जानते ही नहीं है, तो फिर बचा क्या लेड, जो लेड हमारा सही आंसर हो गया। आगे चलते हैं। How do PCBs impact on birds, कह रहा है कि जो पीसीबी जो है ना Hazardous waste है वो पक्षियों पे क्या असर डालता है। पहला देख लेते हैं A they decrease the memory, B मतलब पहले नंबर में हिंदी में बता देते हैं कि वो यादाश्त को कम कर देता है पक्षियों की। B number they cause reproductive failure, वो संतान उत्पन्न करने की क्षमता है ना उसको कम करता है। C they cause bird flu, bird flu फैलाता है। डी है दे काज इंडी इंडाइजेशन या फिर वो अपच को बढ़ाता है। तो सही आंसर है B they cause reproductive failure. पक्षियों में जो पीसीबीज होते हैं ना वो क्या करते हैं कि बर्ड्स जो होते हैं चिड़िया उनमें संतान उत्पन्न करने की क्षमता को खराब कर देते हैं। तो क्लासिफिकेशन एक बार देख लेते हैं। PCB is one of the hazardous waste. PCB एक Hazardous waste है that impact on greater extent to environment. These PCBs can causes reproductive failure in birds. कह रहा है कि उसमें संतान उत्पन्न क्षमता को नष्ट कर देते हैं। एंड मैमल्स, ऐसा नहीं कि सिर्फ पक्षियों में ही, मैमल्स मतलब जितने भी जो प्राणी है संतान उत्पन्न करने जिनमें भी क्षमता है उनको भी पीसीबीज बहुत इफेक्ट करते हैं, उनको ख़राब करते हैं उनकी संतान उत्पन्न करने की क्षमता को। Thus this kind of hazardous waste use must be use in limited quantity, इनको बहुत ही कम मात्रा में यूज़ करना चाहिए विद प्रिकॉशनरी मेजर्स, और उसके लिए कुछ प्रिकॉशंस भी देने चाहिए। आगे चलते हैं। Vinyl chloride is widely used in the manufacture of, कह रहा जो विनाइल क्लोराइड है वो क्या करते हैं हम लोग, कहाँ यूज़ करते हैं उसका, मैन्युफैक्चर में। किसके, अब देखते हैं option A glass, B agricultural chemicals, C storage of aquatic food, D plastic. तो हमारा सही आंसर है डी प्लास्टिक। अब क्लेरिफिकेशन देख लेते हैं। Vinyl chloride is a chemical, एक केमिकल होता है vinyl chloride that is widely used in the manufacture of plastic, जो प्लास्टिक के बनाने में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। A long continuous exposure in humans can cause deafness, vision problem and bone deformities. और जो हम लोग इसको मतलब प्लास्टिक में यूज़ तो होता है, जब प्लास्टिक की चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं तो क्या होता है, ये धीरे धीरे छोट थोड़ा थोड़ा करके कहीं ना कहीं हमारी बॉडी में इंजेक्ट होता रहता है, मतलब जाता रहता है। तो ये क्या क्या मतलब चीज़ों को उत्पन्न करता है, डिफनेस मतलब बहरापन ला देता है, विजन प्रॉब्लम मतलब आँखों में देखने में प्रॉब्लम होती है, एंड बोन डिफॉर्मिटीज़ और हड्डियों की डिफॉर्मिटीज़ की बीमारी होती है। और क्या करता है विनाइल क्लोराइड, बर्थ डिफेक्ट्स, और जो जन्म से ही कुछ नहीं बच्चों में मतलब कुछ प्रॉब्लम जन्म से ही होती है, तो ये भी इसको बढ़ावा कौन देता है, विनाइल क्लोराइड। इसीलिए होता नहीं प्लास्टिक कम से कम यूज़ करना चाहिए। आगे चलते हैं तेरह नंबर पे, in order to dispose hazardous waste where there are no abundant lands which method is used. कह रहे हैं कि ऐसी जगह जहाँ पे Hazardous waste को ज़मीन में ख़त्म करने के लिए, ज़मीन में डंप करने के लिए कम जगह होती है, वहाँ कौन सा मेथड यूज़ किया जाता है। तो देख लेते हैं, ए लैंड डिस्पोजल मतलब ज़मीन में दफन करना, बी बर्निंग जलाना, C floats in water bodies मतलब जो नदी या समुद्र होते हैं उसमें तैरा देना, और डी है इंसिनरेशन और या फिर जला देना। तो सही आंसर है हमारा डी इंसिनरेशन यानी भस्म कर देना, ख़त्म कर देना। क्लैरिफिकेशन देख लेते हैं। The most common methods for disposing of hazardous waste are land disposal, मतलब कॉमन कौन सा है कि ज़मीन में ही गड़ा के ख़त्म करना, एंड और कौन सा है इंसिनरेशन मतलब और भस्मीकरण मतलब जलाना। In countries where there is no abundant land, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़मीन नहीं होती है, अवेलेबल नहीं होती, वहाँ क्या करते हैं डिस्पोजल करने के लिए उसको क्या करते हैं, लैंड डिस्पोजल तो हो नहीं पाता है, तो ऐसी कंट्री में क्या करते हैं, इंसिनरेशन मेथड इज यूज, यानी भस्मीकरण यानी जलाने का मेथड यूज़ करते हैं। अगला देख लेते हैं, The use of polyvinyl chloride can be lowered by reducing the use of plastic. कह रहा है कि हम लोग अगर पॉलीविनाइल क्लोराइड कम कर देगा प्लास्टिक के यूज़ को, अगर हम लोग पॉलीविनाइल क्लोराइड का ज़्यादा यूज़ करेंगे तो क्या प्लास्टिक के यूज़ को कम कर देगा? ऑप्शन देख लेते हैं, ए ट्रू, बी फॉल्स। सही आंसर है ट्रू। अब देख लेते हैं, क्लैरिफिकेशन क्लियर हो जाएगा तब। कह रहा है polyvinyl chloride use can lower the use of plastic. Polyvinyl chloride का जितना हम लोग यूज़ करेंगे तो प्लास्टिक के यूज़ को कम कर देगा। In plastic PCBs is the essential substitute by using polyvinyl chloride. अब हम लोग पीसीबीज में क्या कर सकते हैं प्लास्टिक में? Polyvinyl chloride we can reduce the use of plastic, plastic के यूज़ को कम कर देगा। बाय रिड्यूसिंग वेस्ट, इससे क्या होगा? वेस्ट भी कम होगा। Recycling and using product which are durable we can reduce the consumption of chemical. अब जैसे हम लोग एक बार प्लास्टिक को रीयूज़ अगर रिसाइकिल करेंगे, रीयूज़ करेंगे तो क्या होगा कि हम लोग को नई नई प्लास्टिक के सामान नहीं बनाने पड़ेंगे, तो Hazardous waste भी कम होगा। आगे चलते हैं, ये हो गए आज के फोर्टीन क्वेश्चन जो Hazardous waste पे थोड़ा प्राइमरी Hazardous waste पे डिपेंड थे, मतलब एक थोड़े लो लेवल के क्वेश्चन थे, लेकिन exam में ये भी आ ही सकते हैं। तो सारे लगभग जितने भी टॉपिक हैं सारे टॉपिक से थोड़े थोड़े करके मतलब लगभग पाँच सौ क्वेश्चन मुझे Hazardous waste से कराने हैं। तो उसके अकॉर्डिंग मैं सारा एक एक टॉपिक से एक एक क्वेश्चन जो भी बन सकता है मैं उसको बना के खोज के जैसे भी करके आप तक पहुंचा रही हूँ, जिससे कि एक बेहतरीन तैयारी हो सके। तो प्लीज़ अगर आपको सही लगता है कि मैंने एकदम सही कुछ ढंग से किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।